हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanjay sankhyan और आप देख रहे हैं Hpnotifications by sankhyan। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि Conduct Rule एम्प्लॉइज़ के ऊपर कैसे लगते हैं, क्या-क्या Conduct Rule है, कैसे इनकी प्रोसीडिंग होती है अगर कोई, अ, डिसोबे करता है, अ, जो Conduct Rule की या वायलेशन रहती है। तो ये मैं आज इसलिए भी ज़रूरी, अ, डिस्कस करना चाह रहा था क्योंकि मुझे लगता है हम सब जब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं तो हमें कुछ एक चीज़ें हैं जिनका ओबे करना चाहिए और कुछ एक चीज़ें हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। तो अगर, अ, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं मैं आज ज़रूर इस पर चर्चा करूंगा। इसके बाद मैं कोशिश करूंगा ये भी चर्चा करने की कि जो पेनल्टी लगती है कैसे लगती है, इसकी जो डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग है कैसे होगी, सस्पेंशन कैसे होगा, ये मैं सारा, अ, इस सीरीज़ में डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। तो आज मैं सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहूँगा, देखिए, अ, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ है उसके ऊपर सबसे पहले जब भी कोई मिसकंडक्ट होता है तो आपने देखा होगा कि उसके ऊपर Conduct Rule लगते हैं। ये Conduct Rule क्या है, फिर Conduct Rule में सिर्फ ये बताया गया कि क्या हम गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से एक्सपेक्ट किया जाता है और क्या गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से एक्सपेक्ट नहीं किया जाता। दूसरा, अगर, अ, जो चीज़ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से एक्सपेक्ट की जा रही है वो नहीं है वो कर रहा है, या जो, जो चीज़ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से एक्सपेक्ट नहीं की जा रही है अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ कर रहा है तो मीन्स ये गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के, अ, एंड पे, अ, एक मिसकंडक्ट होगा। और जब मिसकंडक्ट है तो उसके ऊपर कैसे डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग होती है, इसके लिए जो, अ, हमें रूल देखने पड़ेंगे C C S C C A rule 1965। ये मैं आपको डिटेल में बता दूंगा, आपको चाहें तो ये नेट पे भी अवेलेबल रहते हैं, बट मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर, अ, एक एक पॉइंट पे चर्चा करने के लिए। मैंने बोला कि क्या गवर्नमेंट एम्प्लॉई से क्या एक्सपेक्ट किया जाता है और क्या एक्सपेक्ट नहीं किया जाता है, मीन्स डू एंड डोंट, ये जो है ये लिखे हुए हैं CCS Conduct Rule 1964 में। और अगर इनकी वायलेशन होती है तो जो प्रोसीडिंग, अ, बनाई जाएगी, मीन्स जो डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा उसके लिए एक प्रोसेस है। प्रोसेस के, अ, बिना फॉलो किए हम, अ, किसी के ऊपर पेनल्टी इंपोज नहीं कर सकते गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के लिए। तो उस ये जो प्रोसेस है ये बताया गया है CCS CCA rule 1965 में। अब देखिए, मैं आज की इस, अ, वीडियो की सीरीज़ में मैं सिर्फ चर्चा करूंगा Conduct Rule क्या है। Conduct Rule के लिए मैंने, अ, आपको बताऊं कि इसे हम बोलेंगे CCS Conduct Rule 1964। ये, अ, इस पे कुछ चीज़ें हैं, मैंने पहले भी बताया कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से जो एक एम्प्लॉइज़ है उससे एक्सपेक्ट किया जाता है कि कुछ चीज़ें वो करें और कुछ चीज़ें ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो ना करे। देखिए, हम लोग घर में भी अगर एम्प्लॉइज़ रखते हैं तो हम भी एक्सपेक्ट करते हैं कि वो, अ, जो हम चाहते हैं वैसा होना चाहिए, तो in the same way government government भी चाहती है कि जब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ उनके अपने एम्प्लॉइज़ हैं तो उनसे भी एक्सपेक्ट करती है उनका गुड बिहेवियर, गुड कंडक्ट और ओबीडिएंट वगैरह, ये कुछ एक चीज़ें हैं जो गवर्नमेंट भी एक्सपेक्ट करती है। तो सबसे पहले मैं लूँगा डूज में, मीन्स क्या एक्सपेक्ट किया जाता है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज से गवर्नमेंट एक्सपेक्ट करती है। Means maintain absolute integrity of at all the time, means integrity रखे, डिवोशन टू ड्यूटी रखे, मीन्स अगर जिस काम पे कर रहा है उसको बड़ी डिवोशन से करे। फिर जो इम्पार्शल रहे, मीन्स पार्शल ना हो कि ये मेरा भाई है, ये उसके लिए मैं फेवर करूँगा, ये मेरा दुश्मन है इसके लिए मैं फेवर नहीं करूँगा, इस तरह नहीं होना चाहिए। Maintain a responsible and decent standard of conduct in private life. ऐसा नहीं है कि सिर्फ ड्यूटी के टाइम ही, ड्यूटी के बाहर भी जब उसकी अपनी पर्सनल लाइफ है वहाँ पे भी एक डिसेंट स्टैंडर्ड मेंटेन करके रखें। और render prompt and courteous services to the public, means prompt, जैसे uh, इसमें ये लिंगर ऑन करने वाला सिस्टम नहीं चाहिए कि कोई किसी का काम है तो अगर आप अभी कर सकते हैं तो उसको अभी करना चाहिए। और uh, सिर्फ डेकोरम जो रहेगा गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ का, सिर्फ ड्यूरिंग सर्विस ही नहीं रहेगा, अगर लंच ब्रेक भी है तो तब भी एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो डेकोरम जो है वो मेंटेन रखें। और अपने सुपीरियर को जो है वो इन्फॉर्म करें। अगर मान लो कभी कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉई अरेस्ट हो जाता है या कोई क्रिमिनल ऑफेंस में उसको सेंटेंस हो जाती है तो वो उसकी ये प्राइम ड्यूटी बनती है कि वो इमीडिएट सुपीरियर अथॉरिटी को इसके बारे में इन्फॉर्म करें। नेक्स्ट, अगला जो इसमें एक्सपेक्ट किया जाता है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज से कि वो डेमोन्स्ट्रेशन ना करे कोई किसी, किसी पॉलिटिकल पार्टीज़ में जो उनका डेमोन्स्ट्रेशन है या जो उनके उनके द्वारा जो स्ट्राइक्स की जा रही है या कहीं डेमोन्स्ट्रेशन किया जा रहा है तो उसमें पार्टिसिपेट ना करें। और ज़्यादा पॉलिटिकली इन्वॉल्व नहीं होना एक एक्सपेक्ट किया जाता है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़, क्योंकि पॉलिटिकली जो काम है ये तो पॉलिटिशियन का है, जब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ है तो उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता है कि वो पॉलिटिकली जो है वो इन्वॉल्व रहे। फिर क्या होता है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज से ये भी एक्सपेक्ट नहीं किया जाता कि वो इनडेप्टनेस मीन्स उसका दिवालिया निकल जाए, कि उसको इतना मेंटेन रखना चाहिए जब गवर्नमेंट सैलरी दे रही है तो, तो, तो वो हैबिचुअल इनडेप्टनेस में ना फंस जाए। उसके बाद if any उसके विरुद्ध जब कोई एनी प्रोसीडिंग जो गवर्नमेंट या किसी के द्वारा लगाई गई है तो उसके बारे में वो गवर्नमेंट को जो इमीडिएट ऑफिसर है उसको इन्फॉर्म कर दे। और गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को बिल्कुल क्रिटिसाइज़ ना करे, क्योंकि गवर्नमेंट का एम्प्लॉइज़ है, अगर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ कर रहा है तो ये उसका काम नहीं है। तो it is not expected from the government employees कि वो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को उसको क्रिटिसाइज़ करे।
और एमएलए, एमपीज़ वगैरह जो है उनका प्रॉपरली उनका जो है वो आ, उनका रिस्पेक्ट करें और अपना जो काम है वो बड़ी ईमानदारी से करे, ये एक्सपेक्ट किया जाता है। और जो आरटीआई एक नई इसमें ऐड हुआ है कि आरटीआई की इन्फॉर्मेशन है स्टिपुलेटेड टाइम में जो है वो और एक जो अच्छी और बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन जो है वो आरटीआई में दे। तो ये तो था जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो करे। अब मैं नेक्स्ट इस स्लाइड में आपको बताऊंगा कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज से एक्सपेक्ट नहीं किया जाता, मीन्स ये देखिए ये वही चीज़ें हैं जनरली जो अगर आप घर में अपना एम्प्लॉइज रखते हैं तो जिसे आप नहीं चाहते हैं वही चीज़ें यहाँ पे हैं। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ इस पर, देखिए do not enter into private correspondence with the foreign embassy. चलो ये तो इतना आ, नहीं है, किसी से आप आ, जिसके साथ ऑफिशियल डीलिंग है उससे आप गिफ्ट नहीं लेंगे या उसके साथ कोई ऐसी डीड ना करेंगे जिससे कि ऑफिशियल कैपेसिटी पे आपको कोई फ़ायदा हो रहा हो। फिर do not offer the cost of पैस, मतलब कोई ऐसा भी नहीं करना कि जैसे इन द फॉर्म ऑफ किससे अनड्यू फेवर आप गवर्नमेंट ऑफिशियल कैपेसिटी पे नहीं लेंगे। फिर इसमें एक जो मेन चीज़ इसमें इसमें बताई गई है कि जैसे आप सिर्फ ऑफिस आवर में तो ड्रिंक करके नहीं आना है, अगर आप ऑफिस ड्यूटी के बाद भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ से कि वो शराब पी के बाहर निकले, क्योंकि ये भी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के डेकोरम से अगेंस्ट माना गया है। डू नॉट अप्रोच मीन्स सीधा हायर अथॉरिटी पे एकदम ना जाके उसको एक जो चैनल है रूल ऑफ बिजनेस में बताया गया है, तो ये डेकोरम को जो है वो उसको मेंटेन करना पड़ेगा। डायरेक्ट कॉरस्पॉन्डेंस गवर्नमेंट के साथ नहीं करेगा। Do not undertake private consultancy work means जो ऐसा कई बार ऐसा भी देखने में आता है, जैसे मान लो एग्जांपल देता हूँ कि डॉक्टर हैं तो डॉक्टर का काम है कि लोगों की आ, उनको ट्रीटमेंट करना, पर ऐसा नहीं करेंगे नहीं करेंगे डॉक्टर लोग भी कि वो जो है वो आ, एक अपना प्राइवेट क्लिनिक साथ साथ पैरेलल खोल दिया कि वहाँ भी काम करते रहेंगे और यहाँ भी करते रहेंगे। तो ये तो थे जैसे नौ दस, फिर और भी हैं बहुत ज़्यादा हैं कि स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्ट नहीं करेंगे, डू नॉट परचेज शेयर वगैरह, ये देख लेना आपने। अगर इसको चाहते हैं स्क्रीन स्क्रीनशॉट लेके आप इसको ज़रूर एक बार गो थ्रू कर लें। और पॉलिटिकली इंटरफेरेंस भी नहीं होना चाहिए कि जैसे पॉलिटिकली इंटरफेरेंस होता रहे। अच्छा एक चीज़ और है इसमें कि शराब पी के ना आए और ड्रग्स वगैरह ना ले। फिर इसमें है कि अपने पास जो अपने घर में भी इवन जो है वो चौदह साल से कम छोटे बच्चे को एम्प्लॉयमेंट ना दें। सेक्सुअल हरासमेंट में इन्वॉल्वमेंट ना हो। वर्क प्लेस में एक ऐसा डेकोरम मेंटेन करके रखें कि वहाँ पे सेक्सुअल हरासमेंट एक्ट के अंडर कोई ऐसा ऑफेंस उसकी तरफ से ना हो। फिर इसको और मैं आपको बताना चाहूँगा, ये पैंतीस छत्तीस है, एक बार स्क्रीनशॉट लेके ज़रूर आप देख लीजिए। फिर अनटचेबिलिटी मीन्स छुआछूत का ऑफिस में नहीं रहना चाहिए। फिर कोई डाउरी वगैरह नहीं लेगा, फिर कुछ ऐसा काम नहीं करेगा, do nothing which is not expected from a government employees, ये भी एक रहता है। स्ट्राइक्स वगैरह पे इलीगल स्ट्राइक्स पे पार्टिसिपेट नहीं करेगा, पेन जो तो पेन डाउन स्ट्राइक्स है वो भी नहीं कर सकता गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़। फिर एक जैसे इकट्ठे हम केवल रिप्रेजेंटेशन देते हैं वो भी इसमें मिसकंडक्ट माना गया है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लेके ज़रूर गो थ्रू कर लें। तो ये थे जो आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय से एक्सपेक्ट नहीं किया जाता है। अब देखिए, अगर कुछ चीज़ें हैं जो मैंने बोला डूज में है, मीन्स जो एक गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को करनी है, अगर वो नहीं करते हैं तो, या जो डोंट थे जो मैंने do not बताया था कि ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता है, अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ करता है तो इस ये माना जाएगा मिसकंडक्ट, और मिसकंडक्ट के बाद जो है वो डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग जो है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की जो है वो लगाई जाएगी। ये डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग कहाँ है, ये आपको C C S conduct rule 94 में, 1964 में नहीं मिलेगी। इसके लिए आपको पढ़नी पड़ेगी C C S C C A rule 1965। ये क्या है, कैसे इसकी डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग होती है, मेजर पेनल्टी क्या है, माइनर पेनल्टी क्या है, सस्पेंशन कैसे होती है, क्या गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ को आ, नौकरी से भी सरकार, सरकार चाहे तो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ को टर्मिनेट भी कर सकती है, क्या उसको कंपलसरी रिटायर कर सकती है, इस तरह की या जो सेंसर है, वार्निंग है या क्या रहता है, ये सारा मैं डिस्कस करूंगा स्टेप बाय स्टेप। और मैं कोशिश करूंगा कि पेनल्टी जो रूल ग्यारह में लगाई जाती है उसके लिए जो प्रोसीजर है, मेजर पेनल्टी रूल चौदह में, रूल सोलह में, कैसे आप विटनेस की उनकी विटनेस लेंगे, कैसे इसको क्रॉस एग्जामिनेशन करेंगे, ये सारा मैं कोशिश करूंगा स्टेप बाय स्टेप छोटी छोटी वीडियो बना के आपके साथ डिस्कस करूं। बट मेरा आपसे अनुरोध है कि ये मैं तभी कर पाऊंगा अगर आप मेरी इन वीडियोस को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। तो इसी तरह की मैं वीडियो आपके साथ अपडेट करता रहूँगा। Keep watching Hpnotifications by Sankhyan. जय हिंद, जय हिमाचल।